नमस्कार दोस्तों, Daily Tech Tuts चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम आपको राष्ट्रीय आरोग्य निधि के बारे में जानकारी देंगे। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि ये राष्ट्रीय आरोग्य निधि क्या है। राष्ट्रीय आरोग्य निधि यानी कि RAN सेहत और परिवार कल्याण विभाग यानी कि Ministry of Health and Family Welfare की तरफ से एक स्कीम है, जिसके अधीन BPL फैमिलीज यानी कि गरीबी रेखा से नीचे रहने वाले लोगों को आर्थिक मदद दी जाती है ताकि वो अपनी जानलेवा बीमारियों का इलाज करा सकें। तो आइए जानते हैं इस स्कीम की डिटेल के बारे में और कौन-कौन इस स्कीम का फ़ायदा ले सकता है, यानी कि एलिजिबिलिटी क्या है। तो जैसे हमने आपको अभी बताया है, इसमें उन पेशेंट्स को Financial Assistance यानी कि आर्थिक मदद दी जाती है जो below poverty line है, यानी कि गरीबी रेखा से नीचे रहते हैं और उन्हें कोई जानलेवा बीमारी है जैसे कैंसर और कोई और चीज़। तो इसमें क्या होता है कि जो भी आर्थिक मदद इस स्कीम के अंडर उनको दी जाती है, उस आर्थिक मदद के कारण सहायता से वह अपना इलाज किसी भी Government hospital या इंस्टीट्यूट में करा सकते हैं। आगे वीडियो में हम आपको बताएंगे कि वो किन-किन Government hospitals और institutes में अपना इलाज करा सकते हैं। इसके लिए मिनिस्ट्री ने एक गाइडलाइन दी हुई है। टोटल हमारे ऐसे तेरह Government hospitals हैं इस टाइम India में जो कि सेंट्रल हॉस्पिटल हैं। सेंट्रल हॉस्पिटल जैसे कि एम्स हो गया, जो काफ़ी सारी स्टेट्स में अभी है। तो ऐसे पेशेंट्स हैं जो कि गरीबी रेखा से नीचे हैं और उनको कोई जानलेवा बीमारी है, तो वह अपना इलाज किसी भी सेंट्रल हॉस्पिटल में जाके करवा सकते हैं, जो भी Ministry of Health और Family Welfare ने स्पेसिफाई किया हो। डिटेल्स के लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक में क्लिक कीजिए, आपको वहाँ से सारी की सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। तो आइए दोस्तों जानते हैं कि RAN यानी कि राष्ट्रीय आरोग्य निधि के अंडर असिस्टेंस यानी कि सहायता पाने के लिए आपको क्या-क्या पेपर वर्क लगेगा या आपको क्या-क्या फॉर्म सबमिट कराने होंगे। सबसे पहले एक एप्लीकेशन फॉर्म है जिसका एक प्रिस्क्राइब्ड प्रोफॉर्मा होता है, वो आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे पता लग जाएगा। उस पर सिग्नेचर होने चाहिए आपका जो डॉक्टर आपको अभी ट्रीट कर रहा है, यानी कि जिस डॉक्टर के अंदर आप प्रेजेंट ट्रीटमेंट में हैं, और दूसरा हस्ताक्षर जो लगेगा वो होगा मेडिकल सुपरिटेंडेंट का, जो किसी भी Government अस्पताल या इंस्टीट्यूट का हो सकता है। उसके बाद जो दूसरी चीज़ आपको चाहिए होगी वह है आपका इनकम सर्टिफिकेट, यानी कि जो आपकी आय है उसका सर्टिफिकेट, ताकि उनको पता लग जाए कि आप गरीबी रेखा से नीचे हैं।
तीसरा आपको चाहिए होगा आपकी राशन कार्ड की कॉपी। इस स्कीम के अधीन तेरह Central Government hospital या institutes हैं जिनमें गवर्नमेंट ने पचास लाख का फंड दे रखा है और अगर वह एम्स है नई दिल्ली का, वहाँ पे नब्बे लाख का फंड दे रखा है ताकि गरीबी रेखा के नीचे जो लोग हैं उनका ट्रीटमेंट हो पाए। तो दोस्तों, अगर तो आपकी ट्रीटमेंट की कॉस्ट यानी कि जो भी इंसान गरीबी रेखा से नीचे है उसका जो ट्रीटमेंट का कॉस्ट है वह दो लाख से नीचे है या दो लाख तक है, तो वो अपना ट्रीटमेंट किसी भी तेरह Central Government hospitals में करवा सकता है और जो हमने पेपर वर्क बताया है वही लगेगा। मगर अगर जो आपकी ट्रीटमेंट की कॉस्ट है वो दो लाख से ज़्यादा है तो आपका केस पहले सेहत और परिवार कल्याण विभाग को यानी कि Ministry of Health and Family Welfare को रेफ़र किया जाएगा ताकि वह आपको ज़्यादा फंड्स वहाँ से दे सके। तो दोस्तों, इसके लिए डिटेल भी पीडीएफ भी अवेलेबल है। इसके लिए आप हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए ताकि आपको सारी डिटेल्स पता लग जाए। तो दोस्तों, ये था आज का वीडियो राष्ट्रीय आरोग्य निधि के बारे में। तो दोस्तों, आपसे हमारी रिक्वेस्ट है कि अगर आप किसी भी ऐसे इंसान को जानते हैं जिसे कोई जानलेवा बीमारी है और आर्थिक तंगी के कारण वह अपना इलाज नहीं करा पा रहा है और वो गरीबी रेखा से नीचे है, तो कृपया आप हो सके तो ये वीडियो उसके साथ शेयर ज़रूर कीजिए या फिर उसकी जानकारी शेयर कीजिए और कृपया उसकी मदद कीजिए ताकि वो अपना सारा पेपर वर्क तैयार करके गवर्नमेंट की इस स्कीम का फ़ायदा उठा पाए। ऐसा होता है कि मोस्टली इस वर्क तक गवर्नमेंट की स्कीम्स पहुंच नहीं पाती क्योंकि उनको जानकारी देने वाला कोई ज़्यादा होता नहीं है। तो हमारी आपसे एक बार फिर से रिक्वेस्ट है, आप कृपया ये जानकारी सबको बांटें और ये वीडियो शेयर कीजिए। दोस्तों, आशा करते हैं कि हमारा आज का वीडियो आपको पसंद आया हो। कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए। धन्यवाद।